नमस्कार दोस्तों, Shankar study point YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बच्चों आप सभी लोगों के लिए बाल विकास से प्रश्न को लेके आए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज आप सभी लोगों के सामने टेट ctet से रिलेटेड बाल विकास से प्रश्न है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो हमारा प्रश्न है, लिखा है कि संगठन का आवश्यक सिद्धांत है। क्या होता है संगठन का आवश्यक सिद्धांत? धन कमाना है, संगठन का नाम व ढांचा है, विभागीय है, रोजगार या अवसर है। तो जो संगठन का आवश्यक सिद्धांत होता है ये स्पेशल है किसके लिए? ctet के लिए। किसके लिए है यह स्पेशल? तो यह स्पेशल ctet के लिए है। जो बताइए संगठन का आवश्यक सिद्धांत क्या है? धन कमाना है, संगठन का नाम व ढांचा होना चाहिए, विभागीय होना चाहिए, रोजगार या अवसर होना चाहिए। बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा? तो इसमें जो हमारा ऑप्शन सही होता है वह ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर थर्ड, तीसरा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वह लिखा है, यहाँ पे पढ़ लीजिए कि निम्नलिखित वर्णन, निम्नलिखित वर्णन को पढ़िए तथा कोहलबर्ग के नैतिक तर्क। यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है कि कोहलबर्ग ने कौन सा सिद्धांत दिया था? तो नैतिक तर्क का सिद्धांत दिया था। अवस्था को पहचानिए, तर्क की अवस्था को पहचानना है। वर्णन है अंतःकरण के स्वचयनित नैतिक सिद्धांतों के द्वारा सही कार्य परिभाषित किया जाता है, जो कानून एवं सामाजिक समझौते पर ध्यान दिए बिना संपूर्ण मानवता के लिए वैध होता है। तो ये हमारा इतना क्या है, ये हमारा वर्णन दिया गया है। इस पे हमको ऑप्शन में सही करना है कौन सा सही होगा। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन यहाँ हमारा है कि सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिविन्यास, यांत्रिक उद्देश्य अभिविन्यास, सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास, सामाजिक क्रम व्यवस्था अभिविन्यास। तो यहाँ पे देखिए एक चीज लिखा है कि जो कानून एवं सामाजिक समझौते पर ध्यान दिए बिना संपूर्ण मानवता के लिए वैध होता है। यहाँ पे हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें हमारा जो ऑप्शन सही होगा वह सही होगा कि सार्वभौम नैतिक सिद्धांत अभिविन्यास किसके द्वारा दिया गया था? तो यह कोहलबर्ग के द्वारा दिया गया था। कौन सा सिद्धांत? नैतिक सिद्धांत, मैंने पहले ही बता दिया था। तो सार्वभौम नैतिक सिद्धांत अभिविन्यास इसका पहला आंसर राइट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वह लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के प्रमुख कौशलों में से एक है। ये सभी जो पियाजे के जितने भी हैं चारों अवस्थाएं, इसमें से हर साल एक दो क्वेश्चन हमेशा आते हैं। ठीक, तो पियाजे का हमारा क्या है? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, उसमें से कौशलों में से एक है पूछा है। तो ऑप्शन आप सभी लोगों के सामने है, इसको आप सभी लोगों को बताना है कि कौन सा होगा। तो इस ये जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है या संज्ञानात्मक जो अवस्था होती है उसके जनक कौन माने जाते हैं? तो उसके जनक जीन पियाजे माने जाते हैं। कौन माना जाता है? जीन पियाजे माने जाते हैं। चलिए अब देखते हैं कि कौन सा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के प्रमुख कौशलों में से एक है। पहला ऑप्शन है द्वितीय वर्तुल प्रतिक्रियाएं, दूसरा ऑप्शन है संजीवात्मक चिंतन, तीसरा है तुलना समानता व असमानता बताने की योग्यता, चौथा है परिकल्पित निगमकता तर्क। तो सबसे ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट यह बात रखती है कि कि इसमें से कौन से हमारे प्रश्न किसके अंतर्गत मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के अंतर्गत आते हैं। तो चलिए इसमें देख लेते हैं कौन सा आता है। तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में हमारा तुलना दिया जाता है, समानता होती है व असमानता के बारे में बताने की योग्यता रखते हैं। तो कौशलों में से यह ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा जो तीसरा है यह सही हो जाएगा। यदि आप चैनल पे नए हैं और ctet की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से बाल विकास और जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे ctet से रिलेटेड सभी प्रश्न कराए जाते हैं। और चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, जिससे सबका लाभ हो जाए इस वीडियो के द्वारा। चलिए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि वह अवधि जो वयस्कता के संक्रमण की पहल करती उसे क्या कहते हैं। पहला हमारा यहाँ पे ऑप्शन है कि बाल्यावस्था की समाप्ति है, दूसरा किशोरावस्था है, तीसरा मध्य बाल्यावस्था है और चौथा है पूर्व क्रियात्मक अवधि। तो इस चारों में से बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। फिर से प्रश्न देख लीजिए, वह अवधि जो वयस्कता के संक्रमण की पहल करती उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहा जाता है किशोरावस्था। क्या कहा जाता है? किशोरावस्था कहा जाता है। यह हमारा दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला जो हमारा प्रश्न है वह है, एक प्रारंभिक कक्षा कक्ष में एक बालक बालिका अपने साथ जो अनुभव लाते या लाती हैं तो उन्हें शामिल कर उनका संचय करना चाहिए, उन्हें अस्वीकार करना चाहिए, उनकी उपेक्षा करनी चाहिए, उन पर ध्यान नहीं देना चाहिए। इसमें बात यह पूछ रहा है कि जो जब कोई भी बच्चा प्री या पीजी जो होता है या प्राइमरी में जाता है तो एक प्रारंभिक कक्षा में या कक्ष में कोई भी जब बालक या बालिका अपने साथ अनुभव क्या-क्या लेके आता है तो क्या उसे हमें शामिल करना चाहिए, उसके संचय करना चाहिए, या उन्हें अस्वीकार या हटा देना चाहिए, अस्वीकार कर देना चाहिए, उनकी उपेक्षा करनी चाहिए, पर उन पर ध्यान नहीं दे या उन पर ध्यान न देना चाहिए। तो प्रारंभिक कक्षा कक्ष में अगर कोई भी बालक आता है तो शुरुआत में जो भी अनुभव लाता है तो उन्हें क्या करना चाहिए, उन्हें हमको शामिल कर उनका संचय करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे हमारा जो पहला है यह सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें आप सभी लोगों के लिए टोटल हमारे जो प्रश्न हैं यह 21 होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला जो हमारा है कि कोहलबर्ग के अनुसार एक बालक, कोहलबर्ग के अनुसार एक बालक के नैतिक विकास के कौन से स्तर में वह नैतिक मूल्यों का आंतरिकरण, आभ्यंतरीकरण प्रदर्शित नहीं करता और बालक के नैतिक तर्क बाह्य पुरस्कार और दंड से नियंत्रित रखते हैं। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर सकते हो, ये बहुत ही बार पूछा गया प्रश्न है। तो ऑप्शन में इसमें दिख रहा है पूर्व परंपरागत, परंपरागत, पश्च परंपरागत और जो हमारा चौथा ऑप्शन है वह है सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत। तो इसमें बताइए कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। तो इसमें हमारा जो नैतिक तर्क और बाह्य पुरस्कार और दंड से नियंत्रित रखते हैं वह पूर्व परंपरागत में अनुसार आते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। तो यह किसके अनुसार था? तो यह हमारा कोहलबर्ग के अनुसार। किसके अनुसार था? कोहलबर्ग के अनुसार यह हमारा था। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला है कि बालक की विवेचना तर्क तार्किक नहीं है और यह अंतर्ज्ञान, अंतर्ज्ञान अंतर्बोध पर आधारित है, ना कि व्यवस्थित तर्क पर। पियाजे, जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की यह अवस्था कहलाती है। देखिए इसमें सभी अवस्थाएं दी गई हैं, जैसे संवेदीगामक अवस्था है, पूर्व क्रियात्मक काल है, मूर्त क्रियात्मक काल है, औपचारिक क्रियात्मक काल है। चारों ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। किसके अनुसार कोई भी बालक विवेचना या तर्क तार्किक नहीं है और अंतर्ज्ञान की बात की जा रही है। अंतर्ज्ञान या व्यवस्थित तर्क पर पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की यह अवस्था कौन सी होगी? तो यह हमारी जो अवस्था होती है पूर्व क्रियात्मक काल के अंतर्गत आती है। ऑप्शन नंबर दूसरा यहाँ पे हमारा सही हो जाता है। इसमें देखिए चारों दिया गया है, संवेदीगामक है, पूर्व क्रियात्मक है, मूर्त क्रियात्मक है, औपचारिक है, ये चारों ऑप्शन दिए गए हैं। ये भी कई बार प्रश्न आपके ctet में पूछा गया है और वो भी किस लेवल में, one to five, one to five primary level में। चलिए अगले ऑप्शन की तरफ चलते। अगला क्वेश्चन हमारा जो है अगला क्वेश्चन है कि एक बालक जिसे मानव संपर्क से मानव संपर्क से पृथक बड़ा किया गया प्रायः दीर्घकाल तक अत्यधिक भाषा की कमी को दर्शाता है। अर्थात इसमें बताया जा रहा है कि कोई एक बालक है जिसे मानव के संपर्क से पृथक कर दिया गया है और वह दीर्घकाल बहुत समय के लिए अत्यधिक भाषा की कमी को दर्शाता है, जो बाद में भाषा उद्भाषण अनुभव द्वारा पूर्ण रूप से बिरले ही पूरी होती है। यह साक्ष्य भाषा विकास के कौन से पक्ष पर बल देता है? तो इसमें आपके ऑप्शन दिख रहे हैं, तीन ऑप्शन, एक ऑप्शन और मैं दिखा दे रहा हूँ, वह है चौथा ऑप्शन। बताइए, वातावरणिक होगा, जैविक होगा, अंतःक्रियावादी होगा, व्यवहारिक होता है। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन सही होगा वह ऑप्शन सही होगा कौन सा? अंतःक्रियावादी। कौन सा? अंतःक्रियावादी। ऑप्शन नंबर तीसरा यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बालकों की सामाजिक दक्षता के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सी परिवेश शैली अधिकतम प्रभावी है? अर्थात इसमें पूछा है कि बालक की जो सामाजिक दक्षता होती है वह विकास के किस परिवेश शैली पर सबसे अत्यधिक प्रभावशाली है या प्रभावी है। पहला ऑप्शन है अधिनायकवादी, अगला है दूसरा लापरवाह, तीसरा है प्राधिकारिक और चौथा है कृपालु। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा? तो इसमें हम बता दें कि आपका जो ऑप्शन सही होता है परिवेश शैली अधिकतम प्रभावी होगा, वह होता है प्राधिकारिक अवस्था जो होती है वह हमारा यहाँ पे प्राधिकारिक जो सबसे ज़्यादा परिवेश में होती है। तो ये हमारा तीसरा है ऑप्शन जो होगा वह सही हो जाएगा। किसके लिए? बालकों की सामाजिक दक्षता के विकास के लिए प्राधिकारिक जो परिवेश शैली अधिकतम प्रभावी होगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वह है कि विकास से, किससे है? विकास से। विकास में लिखा है कि विकास के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सार्थक तथ्य है? यह पूर्वानुमान के अनुसार नहीं होता, यह आनुवंशिकी और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है, सभी व्यक्ति समान दर से विकास करते हैं, विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर अग्रसर होता है। ये आपके प्रश्न है विकास के संबंध में, कौन सा इसमें सार्थक तथ्य है या सही सही तथ्य है उसको आप सभी लोगों को बताना है। यह आनुवंशिकी और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है। तो यह कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर हमारा जो दूसरा है यह सही है। ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पे सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दूसरा यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला है चॉम्स्की। चॉम्स्की के अनुसार चोमस्की के अनुसार भाषा अर्जित करने की एक अंतर्जात क्षमता है जो मानव को जैविक वंशागत के फलस्वरूप प्राप्त अद्वितीय क्षमता को कहते हैं। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। चौथा जो हमारा ऑप्शन है वह है भाषा ज्ञान। कौन सा ऑप्शन है उसको हम बोल, चौथा ऑप्शन हमारा यहाँ भाषा ज्ञान। चलिए, तो चारों ऑप्शन आप सभी लोगों को हो गया दिख रहा है। इसमें बताइए कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन सही होगा, चोमस्की भाषा से रिलेटेड है, सभी लोगों को पता है। तो कौन सा ऑप्शन होगा इसमें जो हमारा सही होगा ऑप्शन वह होता है भाषा अर्जन साधन या तंत्र। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमको ध्यान रखना है कि चोमस्की किसके अनुसार थे, तो भाषा अर्जन और साधन तंत्र से हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है विकास के पक्ष से। चलिए, विकास के पक्ष क्षेत्र जैसे कि शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया से विकसित होते हैं? ऑप्शन है पृथकता से, आंशिकता से, यादृच्छिकता से, समग्रता और सक्रियलिप्तता या संपूर्णता से। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? विकास के पक्ष की बात की जा रही है, जैसे कि शारीरिक है, संज्ञानात्मक है, सामाजिक होता है, संवेगात्मक होता है। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन सही होगा वह ऑप्शन सही होगा कौन सा? फोर नंबर का ऑप्शन सही हो जाता है। फोर नंबर ऑप्शन देख लीजिए, इसमें लिखा है कि समग्रता और साकल्यता संपूर्णता से जो होंगे वही ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वह है वाइगोत्स्की के अनुसार। चलिए देख लीजिए, लिखा है कि वाइगोत्स्की के अनुसार वह कार्य या कृत्य जो मानव, जो बालक के स्वयं के लिए अत्यधिक कठिन है परंतु किसी प्रौढ़ और अधिक कुशल साथी की सहायता से करना संभव हो कहलाता है। तो कौन सा? पहला है निर्देशित सहभागिता, स्कैफोल्डिंग या पाड़ या ढांचा। ये भी देखिए बहुत बार क्वेश्चन आया, इसको भी इंपॉर्टेंट में कर लीजिएगा। आसन्न विकास क्षेत्र, अंतः व्यक्ति निष्ठता। तो बताइए इसमें कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा?
तो वाइगोत्स्की के अनुसार वह कार्य जो बालक के स्वयं के लिए अत्यधिक कठिन हो परंतु किसी प्रौढ़ या अधिक कुशल साथी की सहायता से करना संभव हो, तो जब भी ऐसे प्रश्न आए या वाइगोत्स्की के अनुसार आते हैं तो इनको किस पे मारिएगा, इसको इसके फोल्डिंग पर मारिएगा। ये हमारा दूसरा ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारा दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि प्रगतिशील शिक्षा में बच्चों को किस प्रकार से देखा जाता है। प्रगतिशील बच्चों की बात की जा रही है तो प्रगतिशील जो होता है क्या उन्हें खाली प्लेटों के रूप में देखा जाता है, उनके दिमाग में कुछ नहीं है। छोटे वयस्कों के रूप में, छोटे वयस्क के रूप में देखा जाता है, या निष्क्रिय अनुकारकों के रूप में देखा जाता है, सक्रिय अन्वेषकों के रूप में देखा जाता है। तो जब भी कोई प्रगतिशील बच्चा है या प्रगतिशील सॉरी यहाँ पे क्या लिखा, प्रगतिशील शिक्षा, प्रगतिशील शिक्षा अगर है या बच्चों को प्रगतिशील शिक्षा दी जा रही है तो उसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यह बात रखती है कि जो सक्रिय अन्वेषकों के रूप में होगा वह कि उसी प्रकार से देखा जा सकता है। तो यह हमारा चौथा ऑप्शन जो होगा वह सही होगा। किसके लिए? प्रगतिशील शिक्षा में बच्चों को किस प्रकार से देखा जाता है, तो वह सक्रिय या उसमें भाग लेने की वजह से या भाग जो लेते हैं बच्चे वह सक्रिय हों, अर्थात उसमें पढ़ने की उनकी रुचि हो प्रगतिशील शिक्षा में, तो वह सक्रिय अन्वेषक के रूप में देखे जाते हैं। चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए अगला हम अपना देख लेते हैं क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा विकास एवं अधिगम के बीच के संबंध को सही प्रकार से सूचित करता है? विकास एवं अधिगम अंतः संबंधित और अंतः निर्भर होते हैं। विकास एवं अधिगम संबंधी नहीं हो, अधिगम विकास का ध्यान किए बिना घटित होता है। अधिगम की दर विकास की दर से काफी अधिक होता है। ये चार ऑप्शन है। इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा विकास एवं अधिगम के बीच संबंध को सही प्रकार सूचित कर रहा है। सही प्रकार जो सूचित करेगा वही ऑप्शन हमारा सही होगा। किसके किसके? विकास और अधिगम के। तो विकास एवं अधिगम अंतः संबंधित होते हैं और अंतः निर्भर होते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट यहाँ पे सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आ गया लेव वाइगोत्स्की के अनुसार आधारभूत मानसिक क्षमताओं को मुख्य रूप से किसके द्वारा उच्चतर संज्ञानात्मक प्रतिक्रियाओं में बदला जाता है? किसके अनुसार? लेव वाई, वाइगोत्स्की के द्वारा। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं उन सभी को आप सभी लोग नोट करते हुए चलिएगा। चलिए देख लेते हैं। इसमें हमारा पहला ऑप्शन है अनुकूलन एवं संघनन, संगठन, पुरस्कार एवं दंड, सामाजिक पारस्परिक क्रिया, उद्दीपन अनुक्रिया संबंध। तो लेव वाइगोत्स्की के अनुसार आधारभूत मानसिक क्षमताओं को मुख्य रूप से किसके द्वारा उच्चतर संज्ञानात्मक प्रतिक्रियाओं में बदला जाता है? तो जो लेव वाइगोत्स्की हैं इनके अनुसार सामाजिक पर सामाजिक पारस्परिक क्रिया जो होती है उस पर प्रतिक्रियाओं को संज्ञानात्मक में बदला जाता, उच्चतर संज्ञानात्मक में बदला जाता। ऑप्शन नंबर तीसरा यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला है एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है। चलिए ये थोड़ा प्रश्न बड़ा है, ये कई बार प्रश्न आया है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप सभी लोग नोट कर लीजिएगा। एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है कि हिंज की दवाई की चोरी नहीं करनी चाहिए, वह दवाई जो उसकी पत्नी की जान बचाने के लिए जरूरी है, क्योंकि यदि वह ऐसा करता तो उसे पकड़ लिया जाएगा और उसे जेल भेज दिया जाएगा। और यह कोहलबर्ग के नैतिक शिक्षा या नैतिक समझ के अनुसार किस अवस्था के अंतर्गत आता है? तो एक कोहलबर्ग के किस नैतिक समझ की किस अवस्था के अनुसार आएगा? चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे चारों ऑप्शन आ गए। तो यहाँ पे एक कई बार प्रश्न आया है, इसको इंपॉर्टेंट में कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट में। सार्वभौम नैतिक सिद्धांत अभिविन्यास पहला, यांत्रिक उद्देश्य अभिविन्यास, सामाजिक क्रम नियंत्रक अभिविन्यास, दंड एवं आज्ञा पालन अभिविन्यास। तो इसमें आप सभी लोगों को हम बता दें कि जो कोहलबर्ग के अनुसार यह कई बार प्रश्न आता है हिंज की दवा के लिए, हिंज उसकी हिंज की दवा से उसकी पत्नी जो थी उसको वो सोचता है कि इसको अगर हम चोरी करते हैं तब उसको हम, और बाद में वो दिमाग में लगा, दिमाग से सोचता है तो और जेल भेज दिया जाएगा। तो यह देखिए कोहलबर्ग के जो अनुसार होता है यह किसके अनुसार, दंड एवं आज्ञा पालन अभिविन्यास। वो सोच लेता है कि उसे अगर ऐसा हम करते हैं, अगर ऐसा हम कर देंगे, हिंज की दवा अगर हम चोरी करते हैं तो हमें दंड होगा या हमें आज्ञा का पालन करना होगा। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन सही होता है वो ऑप्शन चार सही हो जाएगा, और ये कोहलबर्ग के अनुसार है, ठीक, नैतिक समझ के अनुसार। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो बच्चे स्वयं से मौखिक संवाद करते हैं उन्हें लेवास्की क्या कहते हैं? मतलब जो बाल मनोवैज्ञानिक है लेवास्की, इनके अनुसार बताया जा रहा है कि जो बच्चे होते हैं स्वयं से मौखिक संवाद करते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? तो समस्यात्मक वार्ता, अहम केंद्रित वार्ता, व्यक्तिगत वार्ता या भ्रांत वार्ता। बताइए।
तो जो बच्चे स्वयं से मौखिक संवाद करते हैं उन्हें हम व्यक्तिगत वार्ता के अंतर्गत रखते हैं। किसके अंतर? व्यक्तिगत वार्ता के अंतर्गत रखा जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला हमारा है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम। कौन सा? लेव वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम की बात की जा रही है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि अधिगम क्या है, किसके अनुसार? लेव वाइगोत्स्की के अनुसार। बताइए। तो पहला ऑप्शन है एक अनुबंधित गतिविधि है, एक सामाजिक गतिविधि, एक व्यक्तिगत गतिविधि है या एक निष्क्रिय गतिविधि है। तो ये जो हमारा प्रश्न है लेवागस को लेव वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम जो होता है वह एक सामाजिक गतिविधि होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे दूसरा सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा? Option number second. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शारीरिक शिक्षा, किससे प्रश्न आ गया? शारीरिक शिक्षा से। शारीरिक शिक्षा व खेलों में सबसे प्रभावी जनसंपर्क है। पहला ऑप्शन अभिभावक या अध्यापक सभा, उपकरणों का प्रबंध, प्रतिस्पर्धा कार्यक्रम, रिकॉर्ड्स का रख रखाव। बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा। तो जो शारीरिक शिक्षा व खेलों में सबसे प्रभावी जनसंपर्क होता है वह अभिभावक और अध्यापक का जो सभा होती है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट होता है, वही हमारा यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट सही हो जाएगा। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए। लास्ट क्वेश्चन लिखा है, वृद्धि निम्नलिखित कालों में से किस काल में सबसे अधिक होती है? बात की जा रही किसकी? वृद्धि की। किसकी बात की जा रही है? वृद्धि। वृद्धि की बात की गई है कि किस काल में सबसे अत्यधिक होती है। क्या शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, प्रौढ़ा या उपयुक्त सभी? तो जो वृद्धि होती वह सबसे ज़्यादा किस अवस्था में होती है? तो वह अवस्था होती शैशवा। ऑप्शन नंबर हमारा होगा फर्स्ट। तो इसमें वृद्धि निम्नलिखित में से किस काल में सबसे अत्यधिक होती है या अधिक होती? तो शैशवा काल में सबसे अत्यधिक होती है। तो ये थे आप सभी लोगों के लिए आज बाल विकास से अति महत्वपूर्ण प्रश्न। चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा, जिससे उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। और आप सभी लोगों को यह वीडियो कैसा लगा बता कमेंट में बताना ना भूलिएगा। Thanks for watching.